हेलो दोस्तों, हिंदी की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं UPPSC GDC exam pattern को लेके। तो देखिए, ये एक Screening Exam है। इसके बाद इसमें आपका written written test plus interview होना है। तो ये एग्ज़ाम जो है पहले अप्रैल में होना था और अब जो है पहले तीन अप्रैल को होने वाला था, अब ये एग्ज़ाम जो है वो पंद्रह मार्च को होने वाला है। तो पहले ये बता दूं कि ये फॉर्म जो है पिछले साल भरा गया था, लेकिन कोरोना की वजह से जो इसकी डेट्स है वो आगे बढ़ती गई और अब जो है इसकी परीक्षा की डेट जो है अभी जस्ट आई है कुछ दिन पहले, जिसमें इसकी परीक्षा की तिथि जो है पंद्रह मार्च बताई गई है। तो चलिए परीक्षा से पहले एक बार इसके पैटर्न पे, एग्ज़ाम का जो पैटर्न है उस पर चर्चा कर लिया जाए। तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी एलिजिबिलिटी को लेके कि इसके लिए क्या-क्या योग्यताएँ होनी चाहिए। तो सबसे पहले इसके लिए आपको बैचलर डिग्री यानी कि आपका ग्रेजुएशन में 45% मार्क्स होना चाहिए। तो यहाँ आपको ग्रेजुएशन में 45 मार्क्स चाहिए। उसके बाद मास्टर्स में आपको जो है एमए में, एमए, एमएससी, कुछ भी अगर आपने मास्टर्स किसी भी विषय से कर रखा है उसमें आपको 55% मार्क्स चाहिए। इसके बाद आपका नेट, स्लेट या सेट का एग्ज़ाम जो है वो क्लियर होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो ये जो तीन है वो इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जो इस फॉर्म को भरने से पहले आवश्यक है। पहली चीज़ आपका ग्रेजुएशन में 45% मार्क्स होने चाहिए, दूसरी मास्टर्स में आपकी 55% होना चाहिए और आपका नेट स्लेट क्लियर होना चाहिए। और 5% जो है तो 5% का जो रिलैक्सेशन है वो पीजी एग्ज़ाम को लेके है, जो भी रिजर्व कैटेगरी है। यानी कि ग्रेजुएशन में तो आपको 45% ही मार्क्स चाहिए, चाहे वो किसी भी कैटेगरी के हो। लेकिन जो रिजर्व कैटेगरी के लोग होंगे, एससी, एसटी, ओबीसी, जो भी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, उन सबको 50% पे ये फॉर्म भरने को मिल सकता है। तो ये बात हो गई एलिजिबिलिटी की। अब एज लिमिट क्या है, तो इसके लिए जो एज लिमिट चाहिए वो है 21 से 40 वर्ष की अगर आप आयु के बीच में हैं तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। देखिए, इस साल तो ये फॉर्म भर चुका है, अब परीक्षा होने वाली है। आगे कभी भी अगर ये फॉर्म निकलता है तो आपके लिए ये वीडियो देखना बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसका SELECTION PROCESS क्या होता है, तो इसके लिए जो है कि Screening Exam यानी कि रिटन एग्ज़ाम होता है और उसके बाद जो है इसमें आपका इंटरव्यू लिया जाता है।
और यहाँ पे देखिए 128 पोस्ट के लिए ये निकली थी अलग अलग विषयों से और इसकी परीक्षा तिथि जो है वो 15 मार्च 2022 है। अब बात करते हैं इसके Exam Pattern की, जो इसका मुख्य विषय था कि इसमें Exam Pattern किस आधार पर लिया जाता है। तो देखिए इसमें जनरल स्टडीज़ की जो है थर्टी क्वेश्चंस आते हैं और अदर सब्जेक्ट एक्सेप्ट मैथ्स, यानी कि मैथ को छोड़ के बाकी जितने भी सब्जेक्ट है, हिंदी है, इंग्लिश है, साइंस है, कुछ भी है, तो मैथ्स को छोड़ के जो बाकी जितने भी सब्जेक्ट है उसमें आपके नब्बे क्वेश्चंस आएंगे और ये 120 नंबर का जो है टोटल पेपर होना है आपका, जिसमें आपको जो समय अवधि दी जाएगी वो है दो घंटे, यानी कि दो घंटे में आपको 120 प्रश्न करने हैं और उसके लिए जो मार्क्स है वो डेढ़ सौ नंबर का ये परीक्षा होना है। तो ये आपको पता चलेगा। उसके अलावा जो मैथ्स है, तो मैथ्स में जो है जनरल स्टडीज़ के थर्टी क्वेश्चंस आएंगे और मैथ्स में आपके सेवेंटी क्वेश्चंस आएंगे और दो घंटे का ये पेपर होगा और मैथ्स वालों के लिए सौ नंबर का पेपर होगा और जो मार्क्स होंगे वो सेम ही होंगे, डेढ़ सौ होंगे। तो यही दोनों में डिफरेंस है कि जो मैथ वाले हैं उनको सेवेंटी नंबर जो है वो मैथ के क्वेश्चंस आएंगे और जो बाकी अदर सब्जेक्ट के हैं तो वो नब्बे क्वेश्चंस जो है वो आना तय है, चाहे वो सोशियोलॉजी हो, हिंदी हो, किसी भी विषय से रिलेटेड हो, तो आपके नब्बे क्वेश्चंस आने हैं। तो टोटल प्रश्नों का जो की बात करें तो 120 प्रश्न आएंगे, जिसमें डेढ़ सौ नंबर का ये प्रश्न होगा, प्रश्न पत्र होगा और इसके लिए समय अवधि जो है वो दो घंटे की रखी गई है। तो ये है UPPSC GDC exam का पैटर्न, जिस पे जो है मुझे चर्चा करनी थी आप लोगों के समक्ष, ताकि जो अभी आपकी आने वाली परीक्षा है उसमें आपको कोई भी डाउट ना रहे कि परीक्षा का पैटर्न क्या होगा, क्या इसकी तिथि है। तो इन विषयों पे हम चर्चा कर चुके हैं, तो परीक्षा का पैटर्न भी आपको पता चल गया। और भी कोई समस्या हो इस टॉपिक से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। और मेरी वीडियोस अगर आपको अच्छी लगती हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।